तो इस सोलिनॉइड को कुछ ऐसे हम ड्रॉ कर सकते हैं ताकि कैलकुलेशंस इजी हो जाए। ये सोलिनॉइड, ये टॉरॉइड जो होता है, इसकी टर्न जो होती है बेटा, इसकी टर्न्स को हम वाइंड कर सकते हैं डायरेक्टली या किसी इंसुलेटेड कोर पे, ठीक। तो फ़िलहाल ये डायरेक्टली हमने वाइंड किया हुआ है हमारा ये टोराइड, दिस इज टोराइड। ये मैं थ्री डी व्यू इसका दिखा रहा हूँ ताकि सीखने में आसानी हो जाए, ठीक। सो ये हमारा टोराइड है and we need to find the magnetic field inside the toroid, ठीक। तो इस टोराइड में बेटा करंट फ्लो हो रही है, मान लीजिए आई इसमें करंट फ्लो हो रही है, आई करंट इसमें फ्लो हो रही है, सॉरी करंट के डायरेक्शन में ये दिखा रहा हूँ। तो करंट ऐसे यहाँ जाती है, फिर निकलती है, फिर अंदर जाती है, फिर बाहर निकलती है, तो करंट के डायरेक्शन बेटा ये है। So this is the direction of the current, ठीक है। करंट ऐसे फ्लो हो रही है, ऐसे फ्लो हो रही है करंट। तो मैग्नेटिक फील्ड इस टोराइड के अंदर बेटा कितना होगा? तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन जब हम देखेंगे इसके अंदर, अगर आप यूज़ करेंगे right hand first rule, so यहाँ पर करंट की डायरेक्शन है, मैग्नेटिक फील्ड यहाँ होगा, मैग्नेटिक फील्ड की ये डायरेक्शन होगी, करंट की डायरेक्शन है मैग्नेटिक फील्ड ये, करंट की डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड, करंट ये मैग्नेटिक फील्ड ये, करंट ये मैग्नेटिक फील्ड है। अब देख लीजिए मेरा थंब भी कर्वेचर ले रहा है, तो सारे का सारा मैग्नेटिक फील्ड जो है वो इस टोराइड के अंदर ही रहेगा, जैसे ट्यूब के अंदर बेटा पानी होता है। चलिए, तो अब मैग्नेटिक फील्ड इसके अंदर कितना होगा, वो सारा मैग्नेटिक फील्ड जब हम देखेंगे वो कैसे निकाला जाएगा, हम एक एम्पेरियन लूप बेटा ड्रॉ करें, ड्रॉ करेंगे, ठीक। तो एम्पेरियन लूप देखिए मैं कैसे ड्रॉ कर रहा हूँ, मैं सर्कुलर लूप ड्रॉ कर रहा हूँ, दिस इज एम्पेरियन लूप, ये एम्पेरियन लूप मैंने ड्रॉ कर दी, दिस इज एम्पेरियन लूप। और मैंने परसों भी आपसे कहा था इसकी डायरेक्शन वही ले लो जो मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन हो, ताकि ईजी हो जाए। करंट ये है तो मैग्नेटिक फील्ड ये होगा, तो एम्पेरियन लूप की भी डायरेक्शन वहीं से लेनी पड़ेगी। करंट ये मैग्नेटिक फील्ड ये एम्पेरियन लूप की डायरेक्शन, यानी एम्पेरियन लूप की डायरेक्शन बेटा एंटी क्लॉकवाइज है। तो मैग्नेटिक मान लीजिए ये लूप जो है ये सेंटर से मैंने आर की दूरी पे लिया है, ये लूप एम्पेरियन लूप। अब मुझे आप एक बात बताइए, अब अगर मैं एम्पियर सर्किटल लॉ इसके लिए यूज़ करूँगा तो मुझे क्या लिखना पड़ेगा बेटा, total integration of magnetic field over the closed loop is equal to mu naught times current enclosed.
एक टर्न में बेटा करंट है आई, एक टर्न में करंट है आई। तो क्या इसके बदले हम ऐसा लिख सकते हैं, it is B D L cos theta. अच्छा, थीटा, कॉस थीटा जो है, थीटा किस किस के बीच में एंगल है, बी और डी एल के बीच में। डी एल किसका लेंथ एलिमेंट है, करंट एलिमेंट नहीं का लेंथ एलिमेंट नहीं है, ये लूप का है, एम्पेरियन लूप का लेंथ एलिमेंट है। तो यहाँ पर अगर मैं एम्पेरियन लूप का लेंथ एलिमेंट लूँगा, ये छोटा सा एलिमेंट मैंने लिया डी एल, शाबाश, तो इस डी एल की डायरेक्शन ये होगी ना, और because loop की डायरेक्शन हमने ये चूज़ की है तो डी एल की डायरेक्शन ये और मैग्नेटिक फील्ड की भी डायरेक्शन वहाँ पर यही है, सो थीटा आएगा ज़ीरो। हर जगह आप देख लीजिए डी एल और बी के बीच में एंगल बेटा ज़ीरो आएगा। यहाँ पे अगर हम देखेंगे, यहाँ पे देखेंगे, यहाँ सो करंट की डायरेक्शन ये, मैग्नेटिक फील्ड यहाँ, और डी एल जब मैं यहाँ पर छोटा सा डी एल लूँगा उसकी भी डायरेक्शन वही होगी। सो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये, डी एल की भी डायरेक्शन ये, यानी हर जगह बी और डी एल सेम डायरेक्शन में होंगे, यानी हर जगह थीटा बनेगा zero. So I will write it is cos zero and that is mu naught times current enclosed. Cos zero बेटा वन हो गया। So it is integration B into dl and that is equal to mu naught times current enclosed. So it is mu naught times current enclosed. And as per the symmetry is concerned, ये सारा सिमेट्रिकल है, आप देख लीजिए सारा सिमेट्रिकल, इसका कोई एंड नहीं दिख रहा है, there is no end rate. So चूंकि सिमेट्रिकल है बेटा, हम ले सकते हैं हर जगह मैग्नेटिक फील्ड सेम होगा। इस टॉराइड के अंदर हर जगह मैग्नेटिक फील्ड सेम होगा, यानी बी कांस्टेंट होगा। तो बी को बेटा इंटीग्रल से बाहर निकालेंगे, अंदर बचेगा integration of dl and that is equal to mu naught times current enclosed, mu naught times current enclosed. So B integration dl किसके बराबर आएगा, ये डीएल किसके एलिमेंट्स हैं, लेंथ एलिमेंट्स हैं एम्पेरियन लूप के। सो जो मैं dl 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 सारा ऐड करूंगा, इंटीग्रेट करूंगा, वो बनेगा इस लूप का circumference, that is equal to two pi r. और यहाँ पर क्या आएगा, mu naught times current enclosed. बस ये क्वेश्चन अब होने वाला है। अभी एनक्लोज्ड करंट हमें ढूंढनी है, ठीक। तो सबसे पहले मुझे बताइए, सबसे पहले अगर मैं आपसे ये कहूँगा, अगर यूनिट लेंथ में एन टर्न्स है, स्मॉल एन टर्न्स है यूनिट लेंथ में, तो यहाँ पे मैं इसके बदले फिर ऐसा लिख सकता हूँ, if N is number of turns per unit length, तो यहाँ पर ऐसा लिखेंगे, if N is number of turns per unit length, अगर एन है यूनिट लेंथ में टर्न्स बेटा, ठीक है, यूनिट लेंथ, तो ये सारी लेंथ कितनी है, टू पाई आर। यूनिट लेंथ में एन टर्न्स है, टू पाई आर लेंथ में कितनी टर्न्स होंगी, तो मैं लिखूंगा नंबर ऑफ टर्न्स, शाबाश, in length two pi r.
Two pi are length में कितनी टर्न, यूनिट लेंथ में एन है, बिकॉज इसकी टर्न्स यूनिट लेंथ में इसकी कितनी टर्न्स आ रही हैं, N. So totally length two pi R है। सो ये सारी टर्न्स फिर कितनी होंगी, यूनिट लेंथ में नंबर ऑफ टर्न्स कितनी है, multiplied by two pi R circumference, तो ये बनेगा सारी टर्न्स इतनी है। अब बताइए एक टर्न में कितनी करंट है, आई, क्या सारी की सारी टर्न्स एनक्लोज हो रही है? अब देख लीजिए, ये वाली टर्न लूप के अंदर गई, निकली बाहर, ये वाली टर्न लूप के अंदर जा रही है, बाहर आ रही है, लूप, तो सारी टर्न्स अगर हम लेंगे वो लूप के अंदर जा रही है। ये लूप है ना बेटा, ये वाला लूप, ये वाला लूप है ना, अब देखिए लूप के अंदर अंदर सारी टर्न्स है, सारी टर्न्स इस लूप के अंदर अंदर है, तो सारी टर्न्स एनक्लोज हो रही है, सारी टर्न्स इतनी है। एक टर्न में कितनी करंट है, आई, तो सारी करंट कितनी एनक्लोज होगी, ये सारी कितनी टर्न्स लूप के अंदर है, multiplied by current I. So what is current enclosed, तो मैं लिख रहा हूँ करंट एनक्लोज्ड जो बेटा आएगी, current enclosed that is equal to N into two pi R into I. So this is enclosed current by the Amperian loop. अब हमें फिर बताइए बेटा यहाँ पर क्या आएगा, तो मैं लिखूंगा B into two pi R that is equal to mu naught times what is current enclosed, N into two pi R into I. Two pi R two pi R बेटा कैंसिल होगा, मैग्नेटिक फील्ड किसके बराबर आएगा, mu naught N I. So this is magnetic field inside the toroid, ठीक है ना। सोलेनॉइड से भी यही आया था magnetic field mu naught N I. तो पता चल रहा है कि अगर आप सोलेनॉइड को बेंड करोगे, सर्कुलर सोलेनॉइड बनाओगे, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ बेटा वही रहती है म्यू नॉट एन आई। और ये मैग्नेटिक फील्ड जो है ये हर जगह इस टॉराइड के अंदर सेम होगा और कर्वेचर ले रहा होगा। सो एन क्या है, N it is number density of turns, यानी जितनी टर्न्स नज़दीक होंगी उतना एन होगा ज़्यादा। नंबर ऑफ टर्न्स जितनी नज़दीक होंगी एन होगा ज़्यादा। एन जब ज़्यादा होगा तो मैग्नेटिक फील्ड भी ऑटोमेटिकली क्या होगा बेटा, ज़्यादा होगा। सो आज के बाद याद रखेंगे magnetic field due to toroid is equal to mu naught N I. तो इसके बाद अब अगर हम देखेंगे इसकी और एक एप्लीकेशन है, एम्पियर सर्किटल लॉ की बेटा और एक एप्लीकेशन है, और उसको हम कहते हैं magnetic field due to hollow cylinder. Hollow cylinder हम एक लेंगे, उसके देखेंगे उसकी वजह से डिफरेंट जगहों पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होना है। तो ये और एक एप्लीकेशन हम पढ़ने जा रहे हैं, that is magnetic field due to hollow cylinder, and, uh, obviously it will be carrying a current, but the current will be along the circumference, along the, uh, surface of the sphere, along, uh, the surface of the sphere. So suppose we have a hollow cylinder over here.
हॉलो सिलेंडर बेटा जो अंदर से खाली हो। सो, ये एक सिलेंडर मैंने ले लिया, ये अंदर से खाली है और बेटा ये इसकी एक्सीज है, ये हॉलो सिलेंडर की एक्सीज है। And we need to find the magnetic field due to the hollow cylinder. अब तीन जगहों पे मैं मैग्नेटिक फील्ड ढूंढने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले चूंकि अंदर से खाली है बेटा, करंट जो फ्लो हो रही होगी वो सरकमफ्रेंस के अलोंग फ्लो हो रही है, और मान लीजिए total current along the circumference of the cylinder is I, ठीक। अब मैं तीन जगहों पर मैग्नेटिक फील्ड बेटा ढूंढूंगा, एक तो सिलेंडर के अंदर, सिलेंडर की सरफेस पे और सिलेंडर से बाहर। तो इनसाइड द सिलेंडर पहला पॉइंट मैं लिख रहा हूं बेटा, मैग्नेटिक फील्ड कहां पर ढूंढेंगे, शाबाश, magnetic field inside the cylinder, inside the cylinder. तो सिलेंडर के अंदर बेटा मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा वो कैसे कैलकुलेट करेंगे, हम ऑलरेडी एम्पियर सर्किटल लॉ पढ़ चुके हैं। तो मैं क्या करूंगा, सपोज इसका रेडियस are है इस सिलेंडर का, मैं यहाँ पर एक इमेजिनरी पॉइंट लूँगा जहाँ पर मुझे मैग्नेटिक फील्ड बेटा ढूंढना पड़ेगा। तो इसके बाद मैंने क्या किया, इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड ढूंढने के लिए मैं एक एम्पेरियन लूप बेटा ड्रॉ करूँगा। ये एक एम्पेरियन लूप मैंने ड्रॉ की, एक लाइन मैंने ड्रॉ की सिलेंडर के अंदर। तो आप मुझे बताइए, इस सिलेंडर के अंदर जब मैंने एम्पेरियन लूप ड्रॉ किया, इस एम्पेरियन लूप के अंदर कितनी करंट है? क्या ये कोई करंट एनक्लोज कर रहा है ये एम्पेरियन लूप? बिल्कुल भी नहीं, because current तो स्किन के अक्रॉस थ्रू फ्लो हो रही है। Current is flowing through the skin of the conductor, यानी ये सिलेंडर के सरफेस से करंट फ्लो हो रही है, सिलेंडर के अंदर कोई करंट है नहीं। जब इनसाइड कोई करंट नहीं है तो एम्पेरियन लूप भी इसके अंदर ही है। So it will also be enclosing zero current, there will be no current enclosed by this Amperian loop. So अगर मैं बेटा इसके लिए मैं लिखूंगा B dot D L, शाबाश, B dot D L किसके बराबर आएगा, mu naught times current enclose. So what is enclosed current, तो मैं लिखूंगा इंटीग्रेशन, शाबाश, यहाँ मैं लिखूंगा B D L cos theta या directly B dot D L, B D L cos theta and that will be equal, चूंकि करंट जीरो है, no current is enclose, enclose current चूंकि जीरो है, ये जीरो के बराबर आएगा। तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ कि मैग्नेटिक फील्ड जो होगा बेटा, तो लॉजिकली अगर हम सोचेंगे डी एल तो ज़ीरो नहीं हो सकता, इसकी कोई ना कोई लेंथ तो हो सकती है। अब मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर एग्जिस्ट नहीं कर रहा है तो थीटा एंगल की तो बात ही नहीं है। सो that means यहाँ पर जब हम इसको सॉल्व करेंगे डायरेक्टली मैग्नेटिक फील्ड किसके बराबर आएगा बेटा, ज़ीरो के बराबर आएगा।
सो, ये ये सीन हम देख रहे हैं कि सिलेंडर जो होगा इसके अंदर inside the cylinder there is no current enclose and there will be no magnetic field inside the cylinder. तो सिलेंडर के अंदर कोई मैग्नेटिक फील्ड बेटा नहीं होगा। चलिए ये तो बात हो गई। इसके बाद अब अगर इनसाइड that mean यहाँ पर भी ज़ीरो होगा, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, जितने सर हम एक्सिस से सरफेस की ओर जब जाएंगे मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू बेटा क्या होगा, ज़ीरो। चलिए अब बाहर देखेंगे magnetic field outside the cylinder. Cylinder के बाहर की मैं बात करूंगा अभी। सो आउटसाइड सिलेंडर, सिलेंडर के बाहर कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा, सिलेंडर के बाहर जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो कितना होगा बेटा? तो नॉर्मली अगर हम देखेंगे यहाँ पर सिलेंडर के बाहर, तो मैं ये वाला पॉइंट लूँगा। सपोज अभी मैं यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड ढूंढना चाहूँगा हेयर, तो इस जगह पे मैग्नेटिक फील्ड ढूंढने के लिए मैं ऐसा ही एम्पेरियन लूप ड्रॉ करूँगा। मान लीजिए ये पॉइंट जहाँ पर आप मैग्नेटिक फील्ड ढूंढना चाहते हैं ये एक्सिस से स्मॉल are की दूरी पे है। कितनी दूरी पे है? स्मॉल are की दूरी पे। तो मैंने एम्पेरियन लूप ड्रॉ किया इस सिलेंडर के इर्द गिर्द। तो इस पॉइंट पे अब अगर मुझे मैग्नेटिक फील्ड ढूंढना है, मैं फिर से Ampere, Ampere, Ampere circuital law use करूंगा बेटा। सो एम्पियर सर्किटल लॉ हमें क्या कहता है? It states that integration of magnetic field over the closed line and that is equal to mu naught times current enclosed. अभी बेटा मुझे बताइए एम्पेरियन लूप के डायरेक्शन में कैसे चूज करूंगा? नॉर्मली करंट ऐसे है तो मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड होगा, तो लूप की डायरेक्शन भी मैं ऐसी ही चूज करूंगा ताकि लूप की डायरेक्शन भी इनवर्ड हो और थीटा हमारा जीरो और करंट हमें नेगेटिव ना लेनी पड़े। अब बताइए तो कितनी करंट एनक्लोज कर रहा है ये लूप? सारी करंट इसके अंदर है I, total current enclose is I. So I will write integration of B D L cos theta. Theta कितना आएगा? इससे पहले भी मैंने कहा यहाँ पर अगर हम देखेंगे डी एल की डायरेक्शन, ये मैग्नेटिक फील्ड भी इनवर्ड। इस पॉइंट पे अगर हम देखेंगे मैग्नेटिक फील्ड बाहर होगा और डी एल की डायरेक्शन भी बाहर होगी, यानी इस लूप के हर जगह पे थीटा क्या बनेगा? Zero. So I write cos zero and that is equal to mu naught. How much current is enclose? सारी की सारी करंट बेटा एनक्लोज हो रही है, ठीक है ना। अब बताइए यहाँ पर क्या आएगा? कॉस जीरो हो गया वन। इस लूप के हर एक पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड सेम होगा बिकॉज इस लूप का हर एक पॉइंट कंडक्टर से सेम दूरी पर है, क्योंकि ये सर्कुलर लूप है। इस लूप के हर एक पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड सेम होगा, तो बी कांस्टेंट है, बाहर निकालेंगे। यहाँ पे आएगा integration of D L cos zero बेटा वन हो गया, that is mu naught times total current enclose is I, so it is B. What is integration D L? छोटे छोटे लेंथ एलिमेंट्स हम ऐड करेंगे। डी एल किसका लेंथ एलिमेंट होता है? करंट का कि लूप का? लूप का, एम्पेरियन लूप का। तो एम्पेरियन लूप के छोटे छोटे लेंथ एलिमेंट जब हम ऐड करेंगे ये बनेगा इस लूप का सरकमफ्रेंस यानी टू पाई आर, और यहाँ पर क्या आएगा? Mu naught times current enclose. So it is magnetic field equal, it is equal to mu naught I by two pi R, simple.
Mu naught I by two pi r. So this will be magnetic field outside the cylinder, and here magnetic field is inversely proportional to distance of the point from the axis of the cylinder. तो यहाँ पर इस ऑब्जर्वेशन पॉइंट को जो है, चूंकि हमने ये पढ़ा this is magnetic field due to straight wire, so इस ऑब्जर्वेशन पॉइंट को लगेगा ये सिलेंडर नहीं एक वायर है और जो लाई कर रही है along the axis of the cylinder. So magnetic field बेटा जितना फिर दूर भागेंगे सिलेंडर से, मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू कम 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 होता जाएगा। And if you wish to find the magnetic field on the surface of the cylinder, अगर सरफेस पे ढूंढना है उस टाइम पे ये स्मॉल are का वैल्यू क्या लिखेंगे, कैपिटल आर। सो सरफेस पे कितना होगा, सरफेस की अगर हम बात करेंगे सरफेस पे क्या होगा बेटा, अब अगर मैं सरफेस की बात करूँगा, magnetic field on surface, surface of cylinder, surface पे कितना होगा magnetic field, that is equal to B is equal to शाबाश mu naught I by two pi r, यानी मैक्सिमम, बिकॉज जितना फिर सरफेस से दूर भागोगे आर का वैल्यू धीरे धीरे बढ़ेगा, मैग्नेटिक फील्ड कम होता जाएगा। अब फाइनली क्या याद रखा, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड इज जीरो, यहाँ पे भी जीरो, यहाँ पे भी जीरो, यहाँ पे भी जीरो, सरफेस तक जाएंगे magnetic field will be zero because there is no current enclosed inside the cylinder, there is no current. Surface पे मैक्सिमम आएगा magnetic field mu naught I by two pi r, फिर उसके बाद धीरे धीरे मैग्नेटिक फील्ड क्या होता जाएगा, सरफेस से बाहर, ये रिलेशन है, यानी मैग्नेटिक फील्ड बेटा धीरे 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 कम होता जाएगा। And now if you want to plot the graph, अगर आप ग्राफ प्लॉट करना चाहोगे मैग्नेटिक फील्ड वेरिएशन के लिए, if we want to plot the graph for magnetic field variation, so आपका ग्राफ कुछ ऐसा आएगा। सपोज ये आपका सिलेंडर है बेटा, ये सिलेंडर है हमारा, ठीक है ना, ये सिलेंडर है, ये इसकी एक्सीज है। मैं यहाँ पे ग्राफ प्लॉट करूँगा बेटा, ठीक है, यहाँ पर। So this is magnetic field versus distance r. यहाँ से यहाँ तक मैग्नेटिक फील्ड बेटा ज़ीरो होगा, इसलिए ग्राफ एब्सेंट होगा। यहाँ पे एब्रप्टली इसका कोई ना कोई वैल्यू होगा, फिर उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, धीरे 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 डिक्रीज हो जाएगा, and magnetic field will be inversely proportional to r. और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर सरफेस पे मैग्नेटिक फील्ड किसके बराबर आएगा, मैक्सिमम किसके बराबर, B max, and that is equal to mu naught I by two pi r. So यहाँ से यहाँ तक कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगा, फिर जितना आप दूर जाएंगे मैग्नेटिक फील्ड धीरे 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 कम होता जाएगा, ठीक है ना बेटा। चलिए ये बात तो हमें अच्छे से समझ आई। अब हमारे पास इसकी और एक एप्लीकेशन बनेगी, that is magnetic field due to a solid cylinder. अगर हमारे पास सॉलिड सिलेंडर होगा, हॉलो नहीं होगा, तो सॉलिड सिलेंडर से मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकाला जाए वो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में दिखाएंगे। Thank you very much.